हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम बात करते हैं एग्रीकल्चर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में और अंत में कुछ पाँच क्वेश्चन मैं आपको देने वाला हूँ जो आपको कमेंट में उसका जवाब देना है। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत में सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फार्म कहाँ पर स्थित है, यहाँ पर आपको बताना है। तो ये क्या आंसर इसका राइट होगा दोस्तों? सूरतगढ़। यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों। भारतीय दलहन शोध अनुसंधान संस्था जो है वो कहाँ पर स्थित है? क्या वह आगरा, फैजाबाद, कानपुर व झांसी? अब यहाँ पर आंसर राइट है वह है कानपुर। कानपुर सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट है। आगे बढ़ते हैं, भारतीय सब्जी शोध संस्था स्थित है, आपको बताना है यह कहाँ पर है? वाराणसी पर स्थित है। आगे बढ़ते हैं, भारतीय वानिकी संस्था भारत में किस शहर में स्थित है, आपको बताना है। तो ये आपको इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों बताना है। नई दिल्ली, हैदराबाद, देहरादून या शिमला। तो यहाँ पर देहरादून जो है वो बिल्कुल राइट आंसर है, C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, केंद्रीय उपोषण बागवानी संस्था अवस्थित है, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ए है बेंगलुरु, बी चंडीगढ़, सी लखनऊ व डी नागपुर। तो आपको इसका आंसर देना है बेंगलुरु, बिल्कुल बेंगलुरु यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? तो आपको पता है भारत में हरित क्रांति का जनक स्वामीनाथन को माना जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, डॉक्टर हरित क्रांति भारत की किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आरंभ की गई थी? It's it's a very important question दोस्तों। यह है तीसरी तीसरी पंचवर्षीय योजना जो थी उसके अंदर आरंभ की गई थी। ठीक है, भारत में हरित क्रांति का एक और एक और नाम क्या है आपको बताना है। इसके अंदर बीज उर्वरक एवं सिंचाई क्रांति, ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट है दोस्तों। ठीक है, बीज उर्वरक एवं सिंचाई क्रांति। हरित क्रांति का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से किसका उत्पादन बढ़ाना था, आपको बताना है। और यहाँ पर सही आंसर क्या, खाद्यान्नों का बढ़ाना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हरित क्रांति का संबंध किस फसल से है? चावल, गेहूँ, दालें व गन्ना। तो यहाँ पर बिल्कुल गेहूँ से है, बी ऑप्शन राइट है। हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किसमें देखा गया था, आपको बताना है। ए ऑप्शन बिल्कुल गेहूँ जो है वो बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों, A is the right answer of question number eleven. आगे बढ़ते हैं, हरित क्रांति सबसे अधिक सफल रही है, आपको बताना है। हरित क्रांति सबसे अधिक सफल रही है पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। यहाँ पर जो अप्लाई किया गया था वहाँ पर उसके मुताबिक यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिले, इसलिए सबसे अधिक जो सफलता प्राप्त करी हरित क्रांति ने वो पंजाब, हरियाणा एवं उत्तर प्रदेश में है। निम्नलिखित में से कौन सा घटक हरित क्रांति लाने वाली कृषि नीति का अंग नहीं रहा, यह आपको बताना था। यहाँ पर बी ऑप्शन गारंटी अधिकतम दाम, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हरित क्रांति पद का प्रयोग उच्च उत्पादन दर्शाने के लिए किया जाता है। घास स्थलों का निर्माण करके, अधिक वृक्षों का रोपण करके, प्रति हेक्टेयर कृषि उत्पादकता बढ़ाकर, तो शहरी क्षेत्रों में उद्यान बनाकर। तो यहाँ पर आपका राइट बिल्कुल प्रति हेक्टेयर कृषि उत्पादकता बढ़ाकर, सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है दोस्तों। द्वितीयक द्वितीय हरित क्रांति का उद्देश्य निम्नलिखित में से किस कृषि उत्पादन को वृद्धि से संबंधित बताना है आपको, ठीक है। बड़े किसानों को सुलभ क्रेडिट की उपलब्धता, सहकारी खेती, अंतर्विष्ट वृद्धि, ग्रामीण क्षेत्र का विकास। 15 के अंदर आंसर दोस्तों बिल्कुल अंतर्विष्ट वृद्धि, सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट है। वे, वैश्विक खाद्यान्न उत्पादन में अधिकतम योगदान करने वाली तीन फसलों में से कौन सी है? यहाँ पर गेहूँ, चावल और मक्का जो है, डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है दोस्तों। आपका आंसर क्या है? डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। आगे बढ़ते हैं, कुल फसल परसेंट की रूप में भारत में खाद्यान्न का उत्पादन में लगभग जो परसेंटेज आता है दोस्तों ये आता है सेवेंटी परसेंट। सी ऑप्शन बिल्कुल आपका यहाँ पर राइट है। भारत में गेहूं का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला जो राज्य है, यार गेहूं की जब बात आती है, वीट की जब बात आएगी तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, उत्तर प्रदेश। आगे बढ़ते हैं, भारत में गेहूं की निम्न जातियों में से किसकी खेती की जा रही है, की जा रही है? यहाँ पर ब्रेड गेहूं जो है ना दोस्तों, ब्रेड, इसकी खेती की जा रही है ब्रेड गेहूं की। निम्नलिखित में से वह राज्य कौन सा है जो गेहूं की खेती नहीं करता? वह राज्य जो गेहूं की खेती नहीं करता वह है तमिलनाडु। बिल्कुल तमिलनाडु जो है वो गेहूं की खेती नहीं करता। आज के ये क्वेश्चन है जो अब आपको कमेंट में इनके जवाब देने हैं। भारत में कौन सी खाद्यान्न फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है तथा अप्रैल में काटी जाती है? नारियल, कॉफ़ी, चावल और गेहूं। आपको राइट आंसर देना है। भारत में कौन सी खाद्यान्न फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है तथा अप्रैल में काटी जाती है? नारियल, कॉफ़ी, चावल और गेहूं। ठीक है। बाईसवें क्वेश्चन के बाद में अवधि के दौरान खाद्यान्नों विशेषतः गेहूं के उत्पादन में बहुत वृद्धि हुई थी। 1954 में, 1964 में, 1965 में या 1966 के अंदर? किस सन के बाद अवधि में दौरान खाद्यान्नों को विशेषतः गेहूं के उत्पादन में जो प्रोडक्शन हुई बहुत वृद्धि हुई, ये आपको उत्तर देना। ठीक है, नेक्स्ट है, ऑस्ट्रेलिया की सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल क्या है? मक्का, जौ, गेहूं या चावल? आराम से जवाब देना है सभी का। ऑस्ट्रेलिया की सबसे मुख्य जो खाद्य फसल है वो क्या है आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में फसलों के कुल क्षेत्रों में से अधिकतम किसकी खेती के लिए उपयोग में आता है? गेहूं, चावल, गन्ना व कपास। भारत में फसलों के कुल क्षेत्रफल में से अधिकतम किसकी खेती के लिए प्रयोग में आता है? गेहूं, चावल, गन्ना, कपास। नेक्स्ट, उत्पादन की दृष्टि से भारत की प्रमुख खाद्य फसल क्या है? गेहूं, जो, चावल व ज्वार। उत्पादन की दृष्टि से भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसल क्या है? गेहूं, जो, चावल व ज्वार। What is the right answer of question number twenty five? And then आज का ये सेशन खत्म होता है। कमेंट में जवाब दे देना, लाइक से सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.